एक गजल से शुरुवात करूँगा गजल कुछ इस तरह है यहां जजबात रखने की खता आम है क्या? यहां जजबात रखने की खता आम है क्या? जो धूप जल रही है इसकी शाम है क्या? बड़ी ही गर्म जोशी से करूँ मैं इश्क का सजदा अकल को रास ना आए यह वो पैगाम है क्या? कली से गुल जो निकला है उसे मैं ताकता हूँ क्या? कली से गुल जो निकला है उसे मैं ताकता हूँ क्या? जिसे मैं गुल गुनाता हूँ कोई कलाम है क्या? इसे मैं गुन गुनाता हूँ कोई कलाम है क्या गिरेबा से गिरेबा तक जो तैरा तर बतर होकर वसल कहता हूँ मैं जिसको वो कतले आम है क्या शराबे बोतले पीले साकी बन गया हूँ मैं शराबें बोतले पीलें साकी बन गया हूँ मैं दुआ जो अर्ष तक जाए वो इंतिजाम है क्या दुआ जो अर्ष तक जाए शुक्रिया शुक्रिया वो इंतिजाम है क्या अगली मैं प्रस्तित करना चाहूँगा आपके सामने एक गजल जो कि मैं गागर के प्रस्तुट करूँगा ये इस गजल की जो धुन है वो मैंने कबीर दास जी का एक गाना है हमन है इश्क मस्ताना हमन को बेकरारी क्या उससे मैंने उसकी धुन से मैं इंस्पायर डूँ तो आपके सामने है दिखा दो तुम अगर साहिल तो दरिया पार मैं कर लूँ दो कदमों तक चलूँ मैं संग तो दुनिया का सफर कर लूँ हमारा जो ठीकाना है हमारा यार ही जाने जमाना ढूंडता हम को मगर हम रहे ते अंजाने मिटा कर अपनी हस्ती को मैं खुद को बेखबर कर लूँ दिखा दो तुम अगर साहिल तो दरिया पार मैं कर लूँ अगली लाइन एक अब्जर्वेशन है जो कि थोड़ा हम लोगों ने एक लीग से हट के बात है जो शायरी में आती रहती है ऐसी एक बात है लेकिन उसी में क्या लीग से हट करके है उसको देखेगा हमारी ही नहीं गलती तुम्हारी भी तो गलती है हमारी ही नहीं गलती तुम्हारी भी तो गलती है पतंगे ही नहीं जलते शामाएं भी तो जलती है हांसी ऐसी है ये गलती के इसको उम्म्र भर कर लूँ देखा दो तुम अगर साहिल तो दरिया पार मैं कर लूँ और अगली चार लाइने पेश है दीवारें जिस्मों की जो है यही दुश्मन हमारी है रूहों की हमारी तो कई सदियों से यारी है तुम खुद को मुझ में गुम कर लूँ देखा दो तुम अगर साहिल तो दरिया पार मैं कर लूँ और है कि नहीं रहना मुझे दिल बर है इन मुर्दा मकानों में तडपता रूह का पंच्छी है मिटते आशियानों में जला कर आशिया अपना तुम्हारे दिल में घर कर लूँ आशिया अपना तुम्हारे दिल में घर कर लूँ। क्योंक हुआ हो जर कर लूँ है